देश में निनों उथल पुथल की स्थिती वे राज नीती होने पर किन्नर गुरू ने कहा है कि यह देश सभी धर्म के लोगों का है जाम्या में जो हुआ है मैं उसके खिलाफ हो यह बात किन्नर गुरू लक्षमी नारायन ने इन दौर में कही किन्नर समाच की लक्षमी गुरू ने बताया कि जाम्या में जो हुआ मैं उसके खिलाफ हूँ सभी पार्टियों को देश के विकास में सहयोग देना चाहिए होम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर को सभी पार्टियों से चर्चा करनी चाहिए आपको बता दें कि CAA और NRC को देकर देश के कई हिस्सों में इस्थिटी ठीक नहीं चल रही है ऐसे में किन्नर गुरू ने यह भी कहा है कि यह देश सभी धर्व के लोगों का है कि सारे पार्टियों को और समाज में हमारे युवा वर्ग में एक बात तो मैं एक चीज बड़ी खुली तौर पे कहना चाहते हूँ जो जामिया में हुआ मैं उस बात के लिए खिलाफ हूँ हमारे आने वाले भारत को हमारे बच्चों को इस तरीके से पुलीस आताताई बनके अगर पुलीस अपने हाथ में ये सब करेगी और ये किसके कहने पे हुआ इस पे भी बड़ा प्रशन चिन है तो ये निंदनिये हैं ऐसा नहीं होना चाहिए कल अगर मैं और वरत रहती और मेरे बच्चे रहते तो मुझे भी दुख होता और ये समाज के लिए भारत वर्श के लिए अच्छी बात नहीं है मैं अनुरोद करूँगे कि प्रधान मंतरी अगर इसमें मदवेद है तो सारी पार्टी को साथ में बुलाके और समाज में अगर हम सही तरीके से समाज को एकत्रित करके आगे बढ़ना चाते है और ये भारत की तहजीव रही है भारत सभी का है जितना में हम हिंदू का है उतना मुसल्मानों का है सिक का है इसाईयों का है सब का भारत है और सबने बलिदान दिया है इस देश की आजादी के लिए और मैं ये समझती हूँ कि अगर मदवेद है तो हम एक साथ बैट के हमारे भारत वर्ष की ये तो नियम रही है कि हम एक साथ बैट के सारी मुद्दो को सॉल्व कर सकते हैं मैं अनुरूत करूँगे कि हूम मिनिस्ट और प्राइम मिनिस्टर एक साथ आए सारी पार्टियों को लाए और ये बातों को खतम किया जाए देखिए ये मुद्दो को मुद्द एक मुद्द को इतना पॉलिटाइज किया हुआ है तो मैं अनुरूत करूँगे जितने भी पॉलिटिकल पार्टी है गरम तवे पे कि अपनी रोटिया मत सेखिने